नमस्कार इस्टोंट इस वीडियो में डिसकस कर रहा हूँ नाइन्थ क्लास इस्टोंट के लिए बहुत इंपर्टेन प्रण्स इस्टोंट नाइन्थ क्लास के एक्जाम अब होने वाले होंगे और बहुत अच्छे कोशन मैं आपको बता रहा हूँ साथ में कंसेप्ट इए एक्समेलन करूँगा और इस वीडियो में आपके लिए साथ तीन कोशन डिसक्स करूँगा पहला आप खुद कोशिश करियागा कोशन सॉल करने के जब कोशन सॉल नहीं हो पाएं तब वीडियो देखिएगा यहाँ पर पहला question यह है कि इस polynomial को जब आप इससे divide करते हो तो remainder x minus 6 आता है बताइए P और Q की value क्या होगी इस तरह question कैसे solve कर जाएंगे यहाँ P और Q की जब क्या कर सकता है A और B पूर सकता है कि A और B की value क्या होगी इस तरह question solve कैसे करेंगे ज़रा यह समय निकोष्टर करते हैं देखिए इसको इससे divide करिए आप x square minus 2x minus 3 से divide करिए किसको x q minus 2x square px और minus q से divide कैसे करते हैं कि इस पहले number को इस पहले number से divide करते हैं जो Q को square से divide करेंगे तो x टाइंट पैड होगा उसके बाद इस x का multiply है यहाँ पर जो भी number है उससे करेंगे इसका multiply हिससे करेंगे तो x q आएगा इसका multiply हिससे करेंगे तो minus का 2x square आएगा और इसका multiply हिससे करेंगे तो minus का 3x आएगा इतना आ गया उसके बाद क्या करते हैं उसके बाद से subtract करते हैं माइनस आगया, प्लस आगया और ये प्लस आगया, ये चैंसल हो जागा और ये भी चैंसल हो जागा, यहाँ पर क्या बचाएगा, यहाँ पर बचाएगा PX प्लस 3X माइनस Q, आप चाहो तो इसको थोड़ा सा ऐसे नहीं सकते हो, X कॉमन ले लो, P प्लस 3 माइनस Q, अब आप कड़ सिनुदेट कर सकते हो कि लिए कर सकते क्यों कि हो कि हम पर दिइवर्य बडिया और यहांपर रिखरी नहीं होगा और एकस- практически इसको KEY करेंगे तो यहां पर एक्सक्रोंफिशन वन और यहां पर क्या है Plerus 3 है तो आप कह सकते हो कि Pantes 3 जो है बन के बराबर होगा तो प क्या हो जाएगा प्यो जाएगा इसको 3 देले है तो मैंनस 2 हो जाएगा और इसको से कंपेर नेगे तो मैंनस Q ऺंट टो मैंनस 6 यह है x square minus kx plus 8 मैं कहता हूँ कि जब मैं इस gx gx मेरे पास है x minus 1 जब इसे x minus 1 से divide करता हूँ तो remainder जो है rx जो है वो x के term में तो आनी सकता है x power में तो आनी आ सकता है क्योंकि इसकी degree भी भन है तो यहाँ पर remainder की degree भन तो नहीं हो सकती remainder क्या हो सकता है कोई constant हो सकता है माल लें तो remainder जो फूर है तो बताइए के की value क्या होगी त्रहें हो सकता है एक तरीका तो यह होगा कि आप इसको से divide करें एक तरीका डिबाइट होगा और फिर आप compare करने के reminder क्या आ रहा है और की कि बहुद निकाल कितना आ गया वन आ गया अब बन इस पी एक संपूट कर दो तो पी बन जो आएगा वो रिमेंडर होगा कहने का मतलब है बने स्क्वार माइनस के इंटू बन प्लस एट यह चीज क्या हो जाएगी रिमेंडर हो जाएगी और रिमेंडर आपके यहां पर कहता है रखा है फोर द जाएगा फिक्टर मानख जाएगा मेरी बात समेंजा अगएिंस्ट्ण्स की दौनमेंगा अच्छी तरह से एक बात और में आपको बता दू कि 9th class में आप 12 साल अगली साल मार्च में आप 10th में आ रहे हो 10th class को के लिए मैं complete course design कर दाओं 10th class को उस complete course में क्या होगा complete में होगा complete NCRT with example, with concept, complete NCRT exemplar with concept or with example, सभी questions आएंगे, सारे questions के solution जो होगे video format में होगे, और क्या होगा, NCRT होगी, NCRT exemplar होगा और previous question chapter बाइज, 10 साल के, और उनके solution video format में होगे और होगे आपके पास extra questions, जो आपके board example लिए important हो सकते हैं, याद इस्टांट आप इस complete course कर लेते हो, और complete course में जो भी question में आपको दे रहा हूँ, उनको आप कर लेते हो, तो मैं आपको एक guarantee के साल लिके दे सकता हूँ, को आप board में भी 100% questions solve कर सकते हो, ठीक है, इस से हट के आपका paper नहीं आएगा, आप इस course को लेकर क्या फायदा हो सकता है, इस course को लेकर आपके फायदा यह हो सकता है, आपको tuition की बिल्कुँ जरुतरी होगी, आपके वल क्लास में और मेरे course को पढ़के, आपने course को बहुत इमानदारी से complete कर सकते हो, दूसरी बात यह होगी, याद मान लेता हो, आप tuition पढ़ते भी हो, तो भी आप अपने concept को clear करने के लिए, इस course को ले सकते हो, ठीक है, भाई हर समय आपके बाद teacher नहीं होता, लेकिन एक course आपके पास हमेसा रहेगा, यह course अविलेबल होगा मेरी website पर, rbclasses.in पर, या rbclasses क app पर, यह course अविलेबल होगा, मार्च 2020 से, ठीक, एक मार्च से, इस टार्ट करोगा और नए से संपली, जरूर देख रहेगा, इसमें पहला chapter में जो दे रहा हो, वो totally free दे रहा हो, उसके बाद chapter की cost रख रख रहा हो, cost बहुत कम रख रहा हो, ज्यादा नहीं है, वो cost किबल इतनी है, कि अधा आपका home tutor, दो दिन का जितना payment लेता है, उतनी, उसकी cost रख रहा हो, ठीक है, बहुत कम cost है, और cost कम रखने का फायदा है, कि मेरा उदेश यह है, को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसको देख रहें, बच्चे अपना समय बच्चा है, 10th class में अधिक अधिकतर देखाया आता है, कि बच्चे अधिकतर प्रां समय अपने ट्विश्राओं को बितित करते थे, इदर और गूमने बितित करते थे, उसकी जरुत नहीं होगी, आप काम class के अंदर करें, ठीक है, और class के अंदर करने के बाद मैं जो आपको course दे रहा हूँ, उसको ढ नहीं है, लेकिन सभी 0 नहीं है, लेकिन A plus B plus C का समझ जो 0 है, तो बताएए इसकी value क्या होगी, ठीक है, बहुत अच्छा कोशन है, और आप solve कर सकते हो, आप देखिए, A square upon BC, B square upon CA, plus C square upon AB, आप इसका LCM दे सकते होगा, ठीक है, क्या आएगा, A, B, C, इसको इससे divide करेंगे, तो A time divided होगा, इसको multiply करेंगे तो A Q आ जाएगा, इसको divide करेंगे, तो B time divided होगा, इसको multiply करेंगे, तो B Q आ जाएगा, और इसको फिर क्या करेंगे, यह हां पर आपके पास आ आजाएगा CQ, इस तुन्ट, आपके पास यह answer नहीं है, फिक है, वो यहां पर option दे रखिया करफ एक देखिए हम यह जानते हैं हमारे पास से कंडिशन है भी है किए aq plus bq plus cq minus 3abc ठीक है इसके हम फैक्टर करें तो क्या होता है इसके होता है a plus b plus c और क्या होता है a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c ये तो होता है ना ये तो जानते ही का अडिटित ये भारे पास हब हमें यहाँ पर यह given है यहाँ हमें given है कि a plus b plus c कितरा है 0 है इसका मतरब यह पूरा reality कितरा हो जाएगा जीरो हो जाएगा जब यह पूरा जीरो हो जाएगा तो क्या हो जाएगा QABC आएगा और नीचे के आएगा ABC आएगा तो आप केसा कोण करने पर आनसर के तनदद घरिया और इस को देख सकते हो आप मार्च एक को कहा पर rbclasses की website पर जो rbclasses.in है www.rbclasses.in या मेरे app android app है rbclasses उसको download करके जरूर देखेगा एक question और सहल करांगा आप इसे copy कर दीजिए इस question में देखिए आपके फ़रम समझे लेंगे और एक concept को explain कर लेंगे यह 3x q plus 8x square minus का 6x plus 1 और आपके पास gx जो है वो है x plus 3 वो है कह रहा है कि इसको जब इससे divide करते हैं तो reminder क्या आएगा ठीक है? reminder 0 भी आ सकता है यह जो reminder 0 आ गया तो यह जो चीज है x plus 3 3 है इसका क्या मना जाएगा? factor मना जाएगा लेकिन reminder आपको check करना हो तो क्या करना होगा? इसके लिए आपको यह करना होगा कि आप x plus 3 को 0 के बराबर रख लिजिए और x बराबर बिलू निकालिए तो minus 3 आएगा ठीक है? आप इससे put कर दिए p minus 3 निकालिए इसका मतरब है x क्या minus 3 निकाल दिए कितना हो जाएगा? 3 into minus 3 whole q plus 8 minus 3 whole square 6 into minus 3 plus 1 यह जो चीज आएगी न वो क्या मनी जाएगी? रिवेंडर मनी जाएगी यह रिवेंडर थवर्म होती है कि यह आप p x कोई polynomial है आप इसको x plus a से डिवाइड कर रहे हो रिवेंडर क्या आएगा? इसका मतरब है कि इसको 0 के बराबर रख रख जिए x की value निकालिए और इस x की value को यहाँ पर put कर दिजिए कहने का मतरब है p minus a निकालिए यह जो है वो क्या हो जाएगा? रिवेंडर हो जाएगा ठिक? यह रिवेंडर थवर्म यह रिवेंडर 0 आता है तो यह जो x plus a है p x का factor मना जाएगा आप समझ गया होंगे इसे solve करने पर जो number आएगा वो ही number क्या मना जाएगा? रिवेंडर मना जाएगा बात किलिए रहना इस तरह कोसन सौट तरीके से कैसे करे जाएगे और कैसे जल्दी करे जाएगे आपको समझ में आ गया हो रिवेंडर थोरम क्या है? लेकिन रिवेंडर थोरम कभ एप्लाई होती है कई बार आपको रिवेंडर दे रखा हुआ लेकिन उसको compare कर सकते हो और कुछ अनन्न कॉइंटरी दे रख्यों से निकाल सकते हो इस तरह के बहुत सारी क्वेशन बना सकते हो और इस तरह के क्वेशन आप अपनी क्लास में अपनी फ्रेंड के साथ जरूर डिसकस किया करें ध्यार किये mathematics एक दूसरे को बताने से बहुत अच्छी तरसम में आता है आप जो कुछ में जानते हो वो सारी बात है आप अपनी फ्रेंड को जरूर बताए ठीक है ऐसा करने से आप में confidence create होगा और आपके फ्रेंड में भी confidence create होगा ऐसा जरूर करेंगे ना आप जरूर करिए आपनी question के लिए आओ copy या इसे copy नहीं कराया तो जरूर करें और हो सकते इस वीडियो को share करने कुछ करें thank you very much thank you